जीवन में सबसे बड़ी खुशी उस काम को करने में है। सुनिएगा कि जीवन में सबसे बड़ी खुशी उस काम को करने में है जिसे लोग कहें कि आपसे नहीं हो पाएगा। तो दोस्तों, आप ऐसा काम करिए जो लोग कहें कि आपसे वो नहीं हो पाएगा। आपने देखा भी होगा कि आप अगर किसी चीज़ की तैयारी करने जा रहे हैं तो आपको कुछ अपवाद मिल जाएंगे जो कहेंगे आपसे नहीं हो पाएगा, ये बहुत हार्ड है या ऐसा कुछ कहेंगे। तो उनके बातों पर ध्यान मत दीजिए और आप ऐसा काम करिए जिससे आपके परिवार का नाम रोशन हो, ठीक है। तो चलिए मैं शुरू करता हूँ। मैं विनय आपका स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल RDV classes पर। मैं आपके लिए फिर से वही 20 क्वेश्चन लाया हूँ जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो वीडियो लास्ट तक देखिएगा। चलिए फिर शुरू करता हूँ। मैं पहला क्वेश्चन आपको देता हूँ और आपको आपका देखता हूँ। मैं इसमें मॉक टेस्ट ले रहा हूँ तो इसमें आपका देखूँगा कितना स्कोर होगा और आप कमेंट करके बताइएगा। चलिए शुरू करता हूँ। पहला क्वेश्चन आ गया है कि रेडी डेस्क किससे संबंधित है? ऑप्शन ए शेयर शेयरों की कीमत से, या ऑप्शन बी है मुद्रास्फीति से, या ऑप्शन सी है म्यूचुअल फंड की कीमतों से, या ऑप्शन डी है ज़मीन की कीमतों से। तो बताइएगा इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसमें सही होगा डी। कौन सा? डी वाले एकदम सही है। रेडी डेस्क होता क्या है? जैसे कि रेडी डेस्क होता है, जैसे शेयर मार्केट मार्केट में आपने देखा होगा कि आपको कैसे पता चलता है कि मार्केट गिरा है या मार्केट चढ़ा है, तो आप देखते होंगे ऐसे एक पैमाना बन के आता है, उससे पता लगता है हमारे हमें कि मार्केट गिर गया है या मार्केट उठ गया है। तो ऐसे ज़मीन को कीम ज़मीन की कीमतों में भी होता है कि मार्क ज़मीन इस समय महंगी है या इस समय सस्ती है, इसे ही रेडी डेस्क कहते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पश्चिमी और पूर्वी घाटों का मिलन कहाँ होता है? तो बताइएगा, ऑप्शन मैं आपको दे रहा हूँ, नीलगिरी की पहाड़ियों से, और ऑप्शन बी है कार्डमोम की पहाड़ियों से, या ऑप्शन सी है पलानी की पहाड़ियों से, या ऑप्शन डी है अन्नामलाई की पहाड़ियों से। बताइएगा इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो आपको मैं बता देता हूँ, इसमें सही होगा ऑप्शन कौन सा ऑप्शन सही होगा इसमें ए। कौन सा? ए, नीलगिरी की पहाड़ियों से, ठीक है। अब इसके बारे में आपको बता देता हूँ ये है कहाँ। देखिए दोस्तों, ये जो नीलगिरी की पहाड़ियाँ हैं तमिलनाडु और कर्नाटक और केरल में इसका कुछ कुछ हिस्सा पड़ता है। और यहाँ की जो सबसे ऊंची चोटी है उसका नाम है डेडबोटा, ठीक है, और उसकी लंबाई है छब्बीस सौ सैंतीस मीटर, ठीक है। तो चलिए मैं नेक्स्ट लाता हूँ आपके लिए क्वेश्चन। तो देखिएगा आपकी स्क्रीन पर आ चुका है क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या है? प्रथम बौद्ध परिषद कहाँ आयोजित हुई थी? बताइएगा। ऑप्शन मैं आपको दे रहा हूँ, कश्मीर, या ऑप्शन है राजगृह, या ऑप्शन सी है पाटलिपुत्र, या ऑप्शन डी है वैशाली। तो बताइएगा इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो मुझे लग रहा है इसमें से काफ़ी बच्चे जो हमारे फ्रेंड्स हैं काफ़ी सही जवाब दिए होंगे, ठीक है। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा? राजगृह, बी, बी ऑप्शन सही होगा। कौन सा? बी ऑप्शन सही होगा। बी वाले एकदम राइट हैं, ठीक है। चलिए मैं नेक्स्ट क्वेश्चन दे रहा हूँ आप लोगों को, तो बताइएगा इसका क्या होगा ऑप्शन। तो बी क्वेश्चन आप देख सकते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? बताइएगा, बहुत मज़ेदार क्वेश्चन है। सरोजिनी नायडू या विजय लक्ष्मी पंडित या एनी बेसेंट या कादम्बिनी गांगुली, बताइएगा कौन सा ऑप्शन सही होगा। मुझे तो इसमें पता है कि आप लोगों का, काफ़ी लोगों का सही जवाब होगा। तो इसमें कौन सा ऑप्शन होगा? सी। सी वाले एकदम राइट हैं, ठीक है, सी वाले एकदम राइट हैं। चलिए फिर नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ, इसको बताइएगा कौन सा सही होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है हमारे स्क्रीन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पृथ्वी के वायुमंडल की अनुपस्थिति में आकाश कैसा प्रतीत होगा? ऑप्शन आ चुका है नीला, बी है गहरा लाल, या सी है श्वेत, या डी है काला। तो बताइएगा इसमें से कौन सा सही है। मुझे सौ परसेंट आशा है कि इसका आप सही जवाब देंगे और आपने दिया भी होगा। इसका ऑप्शन सही होगा डी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलता हूँ मैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है कि भारत में गैंडे का प्राकृतिक निवास कहाँ है? बताइएगा कि भारत में गैंडा सबसे ज़्यादा, एक सींग वाला गैंडा कहाँ पाया जाता है? भरतपुर या काजीरंगा या गिरिवन या नीलगिरी। तो बताइएगा इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा, बताइएगा। तो इसमें ऑप्शन सही होगा बी, काजीरंगा, ठीक है। ये असम में पड़ता है, ठीक है दोस्तों, ये असम में पड़ता है। चलिए मैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपको देता हूँ, देखता हूँ इसमें से कौन से कौन सही करते हैं कौन लोग। तो आ चुका है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिलिका जल क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, सिलिका जल क्या है? तो आर्द्रता, आर्द्रता प्रदायक है, या सुसारी तत्व है, ठीक है, या सूखने वाला पदार्थ है, या स्वादिष्ट भोजन है। बताइएगा इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो आप शायद इसे देखें भी होंगे। चलिए मैं बताता हूँ, इसका ऑप्शन होगा सी, सूख सूखने वाला पदार्थ। ये सिलिका जल जो होता है दोस्तों ना, ये नमी को सोख लेता है। आप अगर शूज वूज खरीदे होंगे तो आपको वहाँ छोटी पुड़िया मिली होगी डिब्बे में, छोटी पुड़िया मिलती है, आपने देखा होगा अगर, तो वही होती है, वो नमी सोख लेती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है हमारा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम विभाजन उसके कहाँ के सत्र में हुआ था, बताइएगा। ऑप्शन आपके सामने आ चुका है। ए है इलाहाबाद, या बी है कल कोलकाता, या सी है सूरत, या डी है लाहौर। तो बताइएगा इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसमें बताता हूँ आपको, इसमें सही होगा सी। क्या सी? सूरत। क्या सूरत। चलिए नेक्स्ट चलता हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको मैं दे रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सातवाहन साम्राज्य के संपादक कौन थे, बताइएगा इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। कान्हा, सिमुक, बी आ गया, बी है सिमुक, या सी है हाल, या डी है गौतमी पुत्र। बताइएगा इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो चलिए मैं बताता हूँ आपको, इसमें सही होगा बी, क्या सुमुख, क्या सिमुख, ठीक है, बी। चलिए नेक्स्ट चलता हूँ, चलिए नेक्स्ट चलता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ध्वनि तरंगों की गूंज के लिए कौन सा जिम्मेदार है? बताइएगा। इसमें से जो ऑप्शन दिया गया है इसमें से ध्वनि तरंगों की गूंज के लिए कौन जिम्मेदार है? तो ऑप्शन आप देख रहे हैं कि ए है अपवर्तन, या बी परिवर्तन, या बी सी है व्यतिकरण, या डी है ध्रुवीकरण। तो बताइएगा इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो मुझे पता है आप लोग इसका सही जवाब देंगे, ठीक है। चलिए मैं बताता हूँ, बी, बी वाले एकदम सही है, क्या परिवर्तन। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, आपको देते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका हमारा कि समाज वानिकी में प्रयुक्त सर्वसामान्य वृक्ष प्रजाति क्या है? मतलब सबसे ज़्यादा किस वृक्ष का उपयोग किया जाता है हमारे यहाँ? पीपल है ये, या गुलमोहर, गुलमोहर है, ठीक है, या यूकेलिप्टस है, मतलब कि ये सफ़ेदा, आप सुने होंगे सफ़ेदा जिसे कहते हैं, और या डी है आम। तो बताइएगा कौन से पेड़ का ज़्यादा उपयोग होता है? आपको पता होगा कि आपके यहाँ भी लगाया गया होगा शायद, ठीक है। चलिए मैं बताता हूँ, सी, ठीक है, सी सही होगा, क्या सी। चलिए मैं नेक्स्ट चलता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है स्क्रीन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विक्रमशिला विश्वविद्यालय के संपादक कौन थे? बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, तो इसे बताइएगा आप, मैं आपको ऑप्शन देता हूँ। चंद्रगुप्त मौर्य है ए, या बी है कनिष्क, या सी है धर्मपाल, या डी है पुलकेशिन। बताइएगा इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसमें सही होगा सी, क्या धर्मपाल, इसमें से होगा धर्मा। और बता दूं मैं आपको, ये जो विक्रमशिला विश्वविद्यालय है बिहार के भागलपुर में है, ठीक है। इसका निर्माण सत्रह सौ, इसका निर्माण सात सौ सत्तर से आठ सौ दस ईस्वी में हुआ था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस धातु में अधिक ताप चालकता होती है? बताइएगा। ऑप्शन मैं आपको दे रहा हूँ, लोहा, यह ऑप्शन बी है एल्युमिनियम, यह ऑप्शन सी है चांदी, यह ऑप्शन डी है तांबा। तो बताइएगा, बहुत मज़ेदार क्वेश्चन है, आप इसका जरूर जवाब दीजिएगा, बताइएगा, ठीक है। चलिए मैं बताता हूँ, इसका सही होगा चांदी, चांदी सी वाले एकदम सही है, ठीक है। और अगर आप सबसे कम पूछा जाए तो पारा होता है, पारा, पारा तो आप जानते होंगे, ठीक है। चलिए फिर नेक्स्ट लेते हैं आपको क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा रेशा सबसे मजबूत प्राकृतिक रेशे के रूप में जाना जाता है? बताइएगा। ऑप्शन है ए कपास, या बी है जूट, या सी है ऊन, या डी है रेशम। तो बताइएगा इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसमें सही होगा डी, क्या होगा डी, रेशम, ठीक है। चलिए मैं नेक्स्ट चलता हूँ।
नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है, काफ़ी इंपॉर्टेंट दोस्तों, और अगर आप एग्जाम की तैयारी दो तीन साल से कर रहे हैं तो शायद आपको ये पता भी होगा, ठीक है। चलिए मैं पढ़ता हूँ क्वेश्चन कि पानीपत की लड़ाई में बाबर ने किसकी सेना का सामना किया था। चलिए बताइएगा, ऑप्शन मैं आपको दे रहा हूँ। ऑप्शन आ चुका है जयचंद्र या हेमू या दौलत खान या इब्राहिम लोदी। बताइएगा इसमें से कौन सा सही होगा। तो इसमें सही होगा क्या? डी, इब्राहिम लोदी, एकदम इब्राहिम डी वाले सब सही हैं, ठीक है। तो इसके बारे में बताता हूँ आपको मैं। पहले जो पहली लड़ाई हुई थी दोस्तों, इक्कीस अप्रैल 1526 में हुई थी, और जो सेकंड लड़ाई थी पंद्रह नवंबर, ठीक है, पाँच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन में हुई थी बैरम से और हेमू से, जो कि बैरम दोस्तों ये अकबर का सेनापति था और हेमू आदिल शाह सूर का सेनापति था, ठीक है। और जो थर्ड था, थर्ड बार हुआ था मतलब लड़ाई, वो चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ को हुआ था, मराठा एवं अहमद शाह अब्दुल्ली का हुआ था, ठीक है। तो इसे आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट चलता हूँ मैं। नेक्स्ट आ चुका है, देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा स्वच्छतम ऊर्जा का स्रोत है। बताइएगा इसमें से ऐसा कौन सा ऊर्जा है जिससे हम ऊर्जा भी प्राप्त करें और हमारे पर्यावरण को कोई नुकसान भी ना हो, ठीक है। आ चुका है ऑप्शन, पहला है न्यूक्लियर शक्ति, बी है जैविक ईंधन, या सी है जीवाश्म ईंधन, या डी है पवन ऊर्जा। बताइएगा इसमें से कौन सा सही होगा। तो इसमें कौन सा सही होगा आपको ज़रूर पता होगा, क्योंकि आपको पता है कि किससे पर्यावरण को नुकसान नहीं होता, ऊर्जा भी हमें मिलती है। क्या है? D, D is the right answer, ठीक है। पवन ऊर्जा आपने देखा होगा, वो हवा से चलता है और हमें ऊर्जा भी प्राप्त होती है और हम पर्यावरण को उससे नुकसान भी नहीं पहुंचाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है, बहुत मज़ेदार क्वेश्चन है, तो हम मैं पढ़ता हूँ इसे। अंतरिक्ष यात्रा करने वाली भारतीय मूल की पहली प्रथम महिला कौन थी? तो आपको ये जरूर याद होगा, ठीक है। सुनीता विलियम्स, या बी है कल्पना चावला, या सी है दर्शन रंगनाथ, या डी है अविन चतुर्वेदी, ठीक है। चलिए बताइएगा इसमें से कौन सा सही होगा। इसमें शायद मुझे लगता है सब बताएंगे सही, क्योंकि बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं हम इसके बारे में, ठीक है। इसमें सोएगा बी, क्या बी, कल्पना चावला, ठीक है। और इसके बारे में बताता हूँ मैं आपको। इकतीस दिन चौदह घंटा चौवन मिनट अंतरिक्ष में इन्होंने बिताया था दोस्तों, ठीक है। कितना? इकतीस दिन चौदह घंटा चौवन मिनट अंतरिक्ष में बिताया था इन्होंने, ठीक है। इसे याद रखिएगा आप, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन मैं आपको देता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है, इसके बारे में आपको पता भी होगा, ठीक है। मैं पढ़ता हूँ इसे कि जीटी रोड को किसने बनवाया था। तो जीटी रोड आपने सुना भी होगा, शायद उससे आप गए भी होंगे कहीं किसी शहर। तो चलिए मैं आपको देता हूँ, तो आप उसके बारे में जान लीजिए। तो मैं देता हूँ आपको ऑप्शन कि ए ऑप्शन है हुमायूं ने, या बी ऑप्शन है अशोक ने, या सी ऑप्शन है शेर शाह सूरी ने, या डी ऑप्शन है बाबर ने। बताइएगा इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। यहाँ दोस्तों बी होना चाहिए था, बी कट गया है। चलिए मैं, मैंने बोल दिया है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो इसमें सही होगा क्या, बी, सॉरी सी, ठीक है, शेर शाह सूरी ने। कौन? शेर शाह सूरी ने। चलिए इसके बारे में आपको बताता हूँ। इसकी लंबाई दोस्तों जो जीटी रोड है हमारा, इसकी लंबाई 2500 किलोमीटर है, ठीक है, और ये चार देश से होकर जाता है, इसे जान लीजिएगा आप। पहला बांग्लादेश, फिर भारत, फिर पाकिस्तान, फिर अफगानिस्तान, अफगानिस्तान, ठीक है। और ये बनाया कब गया था? तो सोलहवीं शताब्दी में इसे बनाया गया था, ठीक है, शेर शाह सूरी ने इसे बनवाया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे जो उत्तर प्रदेश के लोग हैं उनके लिए तो एकदम ज़रूरी है, उन्हें पता भी होना चाहिए, क्योंकि जिस राज्य में आप रह रहे हैं उसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। चलिए मैं पढ़ता हूँ इसे कि उत्तर प्रदेश का नाम उत्तर प्रदेश किस वर्ष में पड़ा। काफ़ी मज़ेदार क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है। उन्नीस ए है उन्नीस सौ पचास, या बी है उन्नीस सौ पैंतालीस, या सी है उन्नीस सौ छप्पन, या डी है उन्नीस सौ उनचास। तो इसे बताइएगा। अगर आप लेखपाल की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों तो आपको उत्तर प्रदेश से, तो आपको उत्तर प्रदेश के बारे में बहुत जानकारी रखना पड़ेगा, ठीक है। और ऐसे ही क्वेश्चन आपको मिलेंगे एग्जाम में। चलिए बताता हूँ मैं इसका क्या सही होगा। ऑप्शन ए उन्नीस सौ पचास, क्या ऑप्शन ए उन्नीस सौ पचास, ठीक है। चलिए मैं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन देता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है जो कि आप नेक्स्ट क्वेश्चन मैं जो दे रहा हूँ इसे आपको बताना है, ठीक है। आप कमेंट करके इसके बारे में बताइएगा और अगले वीडियो में बताऊंगा कि कितने लोगों का सही हुआ, कितने लोगों का गलत, ठीक है। तो मैं ऑप्शन दे देता हूँ आपको, पहले पढ़ देता हूँ कि उत्तर प्रदेश दिवस कब मनाया जाता है, ठीक है। तो पढ़ देता हूँ मैं ऑप्शन कि चौबीस जनवरी को, या छब्बीस जनवरी को, या सत्ताईस जनवरी को, या अट्ठाईस जनवरी को। तो इसे आप कमेंट करके बताइएगा ऑप्शन इसमें से कौन सा सही होगा। चलिए फिर मैंने जो जो पिछली वीडियो में दिया था क्वेश्चन, तो मैं उसे बता देता हूँ उसका ऑप्शन क्या होगा। तो मैंने जो दिया था ये क्या है, देखिए रुपया पर कितनी भाषा लिखी होती है, जो रुपये होते हैं हमारे यहाँ के उस पर कितनी भाषाएं लिखी होती हैं। ए है चौदह, या बी है सोलह, या डी है पंद्रह, या सी है पंद्रह, या डी है सत्रह। तो दोस्तों आ, वैसे तो पंद्रह भाषा लिखी होती हैं, लेकिन जो इंग्लिश और हिंदी होती है उसे जोड़ लिया जाए तो सत्रह भाषाएं हो जाती हैं, ठीक है। कितना, सत्रह भाषाएं हो जाती हैं। तो ऑप्शन डी वाले जो थे उनका एकदम सही है, और, और ऑप्शन जो सी वाले थे पंद्रह बोले थे, तो आप उसके बारे में जानकारी ले लीजिए, क्योंकि इससे ये सब आपको जानकारी होना चाहिए, ठीक है। तो ये हमारा सेशन समाप्त होता है दोस्तों। और अगर आपको इस वीडियो के पीडीएफ चाहिए, चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल है आर डी बी क्लासेस से बना हुआ है, तो वहाँ जाकर आप ले सकते हैं। आप वहाँ आकर ज्वाइन होंगे तो आपको काफ़ी पीडीएफ वहाँ पर प्रोवाइड करी कराई जाएंगी, ठीक है। तो दोस्तों मन लगा के खूब पढ़िए, तो और आपके लिए मैं ऐसे ही वीडियो लाता रहूँगा और अपनी एग्ज़ाम की तैयारी करते रहिए। तो दोस्तों अगर आप आपको अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों लाइक कर दीजिएगा, जिससे हमारा मोटिवेशन बढ़ता है, और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन जरूर दबाइएगा, ठीक है, जिससे हमारे अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए और आप नेक्स्ट वीडियो फिर से अटेंड कर लें, ठीक है। तो दोस्तों इसी के साथ मैं अपने वाणी को विराम देता हूँ। जय हिंद, जय भारत।